दोस्तों, हाल ही में डिफेंस इक्विपमेंटों के डेवलपमेंट के सेक्टर में या फिर कहे तो इंटरनेशनल डिफेंस न्यूज के सेक्टर में एक बहुत बड़ा भूचाल आ गया, क्योंकि दोस्तों हमारे पड़ोस में स्थित एक देश के तरफ से एक ऐसा दावा कर दिया गया जो कि खाली हैरानपूर्ण ही नहीं है बल्कि एक तरीके से चिंतापूर्ण भी है और संदेह के दायरे में भी है। क्योंकि दोस्तों पाकिस्तान दावा कर रहा है कि पाकिस्तान के द्वारा केवल मात्र एक superior unmanned combat aerial vehicle का टेस्ट नहीं किया गया, बल्कि ये जो अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल है ये टर्की के बायरक्टर टीवी टू और चाइना के CH-4 जैसे ड्रोनों के मुकाबले में भी बेहतर है। अब दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया के तरफ से दावा किया जा रहा है कि हाल ही में पाकिस्तान के state own aerospace company Global Industry and Defence Solution के तरफ से पाकिस्तान के मिलिट्री को सरप्राइज करते हुए 11 एलिट देशों के लिस्ट में पाकिस्तान को शामिल कर लिया गया, क्योंकि कंपनी के तरफ से बनाया हुआ एक अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल का हाल ही में ही डेमोन्स्ट्रेशन किया गया। और दोस्तों इस अनमैन कॉम्बैट एरियल व्हीकल का नाम Shahpar II रखा गया है। और दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया के तरफ से दावा किया जा रहा है कि ये जो Shahpar II है ये असल में एक Medium Altitude Long Endurance श्रेणी के armed drone है, जो कि अपने डेमोन्स्ट्रेशन के दरमियान करीबन 14,000 फीट के ऊंचाई में उड़ान भर रहा था और इस उड़ान भरने के दरमियान एक एयर टू ग्राउंड मिसाइल के द्वारा जमीनी टारगेटों को सफलतापूर्वक ध्वस्त किया है। पाकिस्तानी मीडिया के दावे के मुताबिक ये जो एयर टू ग्राउंड मिसाइल था ये असल में पाकिस्तान के द्वारा ही इंडिजीनियसली बनाया हुआ Burq मिसाइल है। पाकिस्तान के जो Global Industrial and Defence Solution है उसके तरफ से दावा किया जा रहा है कि Shahpar II ड्रोनों को असल में इसके पहले मॉडल Shahpar-I के बेस पे डेवलप किया गया है और Shahpar II असल में extended flight time के साथ एक ऐसा drone है जो कि 20 घंटे तक लगातार सर्वेलेंस मिशन में उड़ान भर सकता है और ऑफेंसिव रोल में करीब करीब 14 घंटे तक लगातार उड़ान भर सकता है। हालांकि वहीं पे दोस्तों अगर देखा जाए तो इंडियन आर्म फोर्सेस के तरफ से अपने Tapas B H two zero one unmanned aerial vehicle को केवल मात्र इसीलिए ही रिजेक्ट कर दिया गया क्योंकि ये जो drone है ये 30,000 फीट के ऑल्टीट्यूड के जो रिक्वायरमेंट है उसे पूरा नहीं कर सका और 28,000 फीट तक उड़ान भरा था और 24 घंटे के लगातार उड़ान भरने के क्षमता में करीबन 20 घंटे तक लगातार उड़ान भर सका था। और दोस्तों अगर इसी तर्ज पे भारत के द्वारा अगर अपने रुस्तम 2 जैसे ड्रोनों को अडॉप्ट कर लिया गया होता तो आज भारत के पास ये शाहपार के मुकाबले में कई गुना एडवांस drone होता। जबकि दोस्तों खाली इतना नहीं बल्कि इन ड्रोनों को दिखाते हुए अब पाकिस्तानी मीडिया के तरफ से ये भी दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान अब टर्की और चाइना जैसे देशों के मुकाबले में भी एडवांस ड्रोनों को बना लिया है। पाकिस्तानी मीडिया का ये भी दावा है कि Shahpar II असल में Turkish Bayraktar TB two unmanned aerial vehicle और चाइना के CH-4 जैसे ड्रोनों के मुकाबले में बेहतर है। हालांकि इन्हीं ड्रोनों को खरीदने के लिए कुछ समय पहले तक पाकिस्तान के तरफ से भीख मांगा जा रहा था और भीख में पाकिस्तान को जब ये drone मिला तो पाकिस्तान के तरफ से अब अपना छाती चौड़ा किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, इससे पहले पाकिस्तान के कई सारे अलग अलग मीडिया हाउसेस के तरफ से साल 2021 में ही दावा कर लिया गया था कि Shahpar II ड्रोनों को पाकिस्तान अपने बेड़े में ऑपरेशनली शामिल कर चुका है, लेकिन दोस्तों अब पाकिस्तान के Global Industrial Defence Solution के तरफ से इस चीज को एक्सेप्ट किया जा रहा है। मतलब पहले का जो खबर था वो असल में झूठा खबर था। और फिलहाल दोस्तों इन ड्रोनों को अगर देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक ये करीबन 8 मीटर लंबा मतलब 26 फीट 3 इंच लंबा और विंग स्पैन इसका करीबन 9.45 मीटर मतलब 31 फीट के आसपास है और इसके टेक ऑफ वेट करीबन 1075 किलोग्राम है, जबकि पेलोड क्षमता केवल मात्र 53 किलोग्राम है, वो भी इंटरनली और एक्सटर्नली ये 190 किलोग्राम मतलब टोटल ये ड्रोन 243 किलोग्राम तक के पेलोड को कैरी कर सकता है। ड्रोन के परफॉर्मेंस को लेकर दावा ये है कि ये मैक्सिमम 220 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार में उड़ान भर सकता है और इसका क्रूजर स्पीड करीब करीब 157 किलोमीटर पर आवर है, जबकि इसका स्टॉल स्पीड करीबन 117 किलोमीटर पर आवर है। हालांकि दोस्तों कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक ये बिना हथियारों के लोड में मतलब सर्वेलेंस कैपेबिलिटी में 20 घंटा और हथियारों के साथ केवल 12 घंटा तक ही उड़ान भर सकता है और सर्विस सीलिंग इसका करीबन 23,000 फीट सर्वेलेंस मोड में और हथियारों के साथ ये 21,000 फीट के ऊंचाई तक ही जाने में समर्थ है। हथियार के लिए इसमें 4 हार्ड पॉइंट है, जिसमें ये केवल मात्र Burq लेजर गाइडेड मिसाइलों को ही कैरी कर सकता है, मतलब इसके पास और किसी तरीके के हथियारों को कैरी करने का फिलहाल क्षमता नहीं है। जबकि एवियोनिक्स के रूप में पाकिस्तान का दावा यह है कि इसमें electro optical infrared multi sensor turret और automation GPS based tracking and control system के साथ साथ 300 किलोमीटर के लाइन ऑफ साइट मतलब रियल टाइम डेटा लिंक और 1500 किलोमीटर के रेंज वाले सेटकॉम मतलब सैटेलाइट कम्युनिकेशन डेटा लिंक का इस्तेमाल किया गया है। अब दोस्तों पाकिस्तान जैसे देश जहां पे इस चीज को लेके इतना छाती पीट रहा है, तो वहीं पे दूसरे तरफ भारत में जो IDEX नामक इनोवेशन एग्जीबिशन को रखा गया था, उसमें असल में अब एक दो आदमी वाले टैक्टिकल एरियल व्हीकल को हाई ऑल्टीट्यूड ऑपरेशन के लिए डेवलप करने को लेकर बातों को रखा जा रहा है। मतलब पाकिस्तान जहां पे अनमैन एरियल व्हीकलों को बना रहा है, तो वहीं पे भारत इससे टेक्नोलॉजिकली काफी सुपीरियर इक्विपमेंटों को बनाने को लेकर अपना तैयारी कर रहा है। अब दोस्तों ये जो IDEX है ये असल में इनोवेशन फॉर डिफेंस एग्जीबिशन एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसे इस बार आदित्य वन के नाम से रखा गया है, जिसका मकसद था भारत के अलग अलग सेक्टरों के सामने अलग अलग टाइप के हथियारों के डेवलपमेंट को लेकर चैलेंज रखना। और इसमें एक चैलेंज दो आदमी वाले टैक्टिकल एरियल व्हीकलों के डेवलपमेंट भी था और वो भी हाई ऑल्टीट्यूड ऑपरेशंस के लिए। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि नोवल एयरक्राफ्ट बेसिकली इस तरीके के ऑपरेशंस के लिए फेल होता है और भारत चाहता है कि एक ऐसा पर्सनल एरियल व्हीकल के रूप में काम कर सके और vertical take off and landing capability के साथ हो। और दोस्तों इसका सबसे बड़ा खास बात यह है कि ये कोई बड़े आकार का व्हीकल नहीं होगा, बल्कि इंसानों के आकार का ही व्हीकल होगा जो कि हाई ऑल्टीट्यूड में इलेक्ट्रिक पावर का इस्तेमाल करते हुए टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकेगा और हाई ऑल्टीट्यूड ऑपरेशंस को खास करके कई तरीके के ट्रांसपोर्टेशन और सर्वेलेंस ऑपरेशनों को अंजाम दे सकेगा। बेसिकली दोस्तों भारत इस तरीके के जो हथियार या फिर कहे तो इस तरीके के जो व्हीकलों को चाहता है वो तीन कारणों के वजह से, जिनमें सबसे पहला कारण तो है हाई ऑल्टीट्यूड में बिना रनवे के टेक ऑफ करके और लैंडिंग करके अलग अलग मिशनों को अंजाम देना। और इसी कारण के वजह से भारत चाहता है कि ये जो व्हीकल है ये vertical take off and landing capability के साथ हो, जबकि दूसरी तरफ low altitude short and medium haul transportation में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। मतलब कम ऑल्टीट्यूड में अगर छोटा मोटा सामानों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का आवश्यकता पड़े, जहां पे कि कोई प्रिपेयर्ड रनवे या फिर किसी तरीके का कोई बड़े हेलीपैड ना हो, तो वहां पे भी ये काम कर सकेगा। और अच्छा खासा अमाउंट में, मतलब अगर दो आदमी को कैरी करने का इसका क्षमता है तो कम से कम डेढ़ सौ किलोग्राम तक तो ये पेलोड आसानी से कैरी कर सकेगा। और दोस्तों तीसरा जो रिक्वायरमेंट है वो है एनहांस स्ट्रेटेजिक फ्लेक्सिबिलिटी। अब दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि पहाड़ी एरिया में ड्रोन से शुरू करके हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्ट को ऑपरेट करना कितना मुश्किल होता है। ऊपर से दोस्तों अगर वहां पे रनवे से शुरू करके एयर स्ट्रिप तक अगर सही ढंग से नहीं हो तो यहाँ पे एरियल ऑपरेशनों को अंजाम देना काफी मुश्किल होता है। लेकिन भारत एक ऐसे व्हीकल को चाहता है जो कि ऐसे खतरनाक सिचुएशन में भी आसानी से उड़ान भर सके और लैंड कर सके, जिससे कि पहाड़ी एरिया में इंडिया के जो ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी है वो मजबूत होगा। और दोस्तों इससे आप लोगों को अंदाजा लग रहा होगा कि Bharat line of actual control और पहाड़ी क्षेत्र में अपने कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए किस तरीके से काम कर रहा है और इसके लिए आईडीईएक्स जैसे एग्जीबिशन को किस तरीके से उपयोग किया जा रहा है। दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूं कि पाकिस्तान जिस ड्रोन को लेके आज इतना छाती पीट रहा है और इतना उछल रहा है, उससे बेहतर ड्रोन को तो भारत के द्वारा रिजेक्ट ही कर दिया गया है। अब दोस्तों भारत के अगर Tapas B H two zero one unmanned aerial vehicle को देखा जाए तो ये पाकिस्तान के ड्रोन के मुकाबले में altitude capability, range, even payload जैसे क्षमता में काफी आगे था, पर फिर भी इंडियन आर्म फोर्सेस के जो रिक्वायरमेंट है वो इन ड्रोनों के द्वारा पूरा नहीं हो रहा था, जिन कारणों की वजह से इन ड्रोनों को रिजेक्ट किया गया। और अब इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए आर्चर एनजी जैसे ड्रोनों का डेवलपमेंट किया जा रहा है। इवन देखा जाए तो Hindustan Aeronautics Limited high altitude long endurance श्रेणी के आर्म ड्रोनों का भी डेवलपमेंट कर रहा है और स्टेल्थ ड्रोनों को भी डेवलप कर रहा है, जो कि एक तरीके से स्टेल्थ अनमैन कॉम्बैट बॉम्बर के रूप में इस्तेमाल होगा। इसके अलावा सी ए टी एस श्रेणी में सी ए टी एस वॉरियर के रूप में एक लॉयल विंगमैन का भी डेवलपमेंट हो रहा है और इस वॉरियर के बेस पे इंडिया के द्वारा अनमैन फाइटर एयरक्राफ्टों का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है। जबकि दोस्तों खाली इतना नहीं बल्कि deck base unmanned aerial vehicle मतलब हेलीकॉप्टर के जैसे अनमैन एरियल व्हीकल से शुरू करके लॉइटरिंग म्यूनिशन और कई सारे प्राइवेट सेक्टर कंपनियों के द्वारा भी स्टेल्थ ड्रोन से शुरू करके हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के drone, even medium altitude long endurance श्रेणी के सर्वेलेंस और टैक्टिकल ड्रोनों के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ड्रोनों का भी डेवलपमेंट किया जा रहा है। और जल्द ही भारत भी ऐसे ड्रोनों का मालिक बन जाएगा जिस तरीके का ड्रोन ना चाइना के पास है और ना ही टर्की का भी बना सकेगा। हालांकि दोस्तों पाकिस्तान के अगर ड्रोन को देखा जाए तो फिलहाल ये टर्की के बायरेक्टर टीवी टू ड्रोन और चाइना के सी एच फोर जैसे ड्रोनों से काफी पीछे है। और चाइना के सी एच फोर ड्रोनों को अगर देखा जाए तो इन ड्रोनों से पाकिस्तान खुद ही परेशान है, क्योंकि ये ड्रोन उड़ता कम है, क्रैश ज्यादा होता है, जबकि टर्की के बायरेक्टर टीवी टू ड्रोनों के पेलोड क्षमता और रेंज इतना कम है कि भारत जैसे देश के खिलाफ इसका उपयोग सही ढंग से किया भी नहीं जा सकेगा। और शायद इन्हीं कारणों की वजह से पाकिस्तान के द्वारा अकांकी जैसे ड्रोनों को भी टर्की से परचेस किया गया है, जो कि थोड़ा अधिक रेंज का भी है और थोड़ा अधिक पेलोड को भी कैरी कर सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि पाकिस्तान ड्रोनों को लेकर जो बयानबाजी कर रहा है, क्या इसमें थोड़ा बहुत भी सच्चाई हो सकता है या फिर पाकिस्तान ऐसे ही उछल कूद कर रहा है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।